राजधानी Patna में सड़क हादसे रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। घटना मोकामा थाना क्षेत्र के कोल साइडिंग के पास की है, जहां तेज रफ्तार से आ रही कार ने 3 बच्चों को कुचल दिया। घटना के बाद पूरे इलाके में हंगामा मच गया। गुस्से में आए ग्रामीणों ने कार को क्षतिग्रस्त कर दिया और सड़क पर जाम लगा दिया। वहीं जाम और घटना की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस। इस बीच गुस्से में आए लोगों ने पुलिस पर भी पथराव कर दिया। फिलहाल पुलिस ने बच्चों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवा दिया गया है, जहां तीनों बच्चों की हालत स्थिर बताई जा रही है। पुलिस ने लोगों को समझा बुझाकर मामला शांत कराया और पुलिस घटनास्थल की जांच करने में लगी हुई है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Patna से संजीव कुमार की रिपोर्ट।